आज हम बात करने जा रहे हैं बॉलिवूर्ड इंडास्ट्री की मश्हूर जोडी दिपिका पादकून और रनवीर सेंग की अपकमिंग फिल्म 83 की ट्रेलर की बारे में जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि फिल्म का ट्रेलर रिलीस कर दिया गया है काफे लंबे टाइम से विवूर्स को फिल्म की रिलीस टेट का भी बेसबरी से इंतिजार था आखिरकार दिपिका और रनवीर की फैंस का ये इंतिजार खत्म हो गया है आपको बता दे कि 83 फिल्म को कबीर खान ने डारेक्ट किया है अगर आपको नहीं पता तो आपके जानकारी के लिए बता दे कि फिल्म 83 साल 1983 वर्ल्ड कब विनर इंडियन क्रिकेट टीम के फॉर्मर कैप्टन कपिल देव की बायोपिक है फिल्म में कपिल देव की भूमी का रनवीर सिंग निभा रही है साथ ही फिल्म में ताहिर राज भसीम, जीवा सलीम, जतिन सरना, चिराग पाटिन, दिनकर शर्मा, निशान्त धाया, हार्डी संधू और पंकच त्रिपाठी एहम किरदार में नजर आने वाले है बता दे कि 83 फिल्म को इंडियन बॉक्स ओफिस थीटर इसमें 24 दिसमबर 2021 को रिलीज किया जाएगा फिल्म का ट्रेलर अगर आपने देखा है तो इसमें शक की कोई बात नहीं कि आपको गर्व महसूस हुआ होगा अगर नहीं देखा तो आप जरूर देखिए तो आई करते हैं 83 की ट्रेलर की बारे में कुछ बाते 83 की ट्रेलर में रनवीर सिंग इंडियन क्रिकेट टीम की कैप्टन रहे कपिल देव की तौर पर देख रहे है कपिल देव की जर्णी काफी इंट्रस्टिंग वे में देखने को मिलने वाली है ट्रेलर में बड़े ही बखुबी से दिखाये गया है कि कैसे कपिल देव ने इंडियन क्रिकेट टीम की हार को जीत में बदला सिर्फ अपने मेहनत और लगन से भारत को पहली बार क्रिकेट में वर्ल्ड कप जीताया आपको ट्रेलर देखकर बिल्कुल भी नहीं लगने वाला कि आप किसे फिल्म का ट्रेलर देख रहे है क्योंकि बहुत ही रियलिस्टिक आपको लगने वाला है कई साल पहले भारत ने पहली बार वर्ल्ड कप जीता था वो ही फिलिंग आपको फिर से इस ट्रेलर के जरिये महसूस होने वाली है आपको बता दे कि कपिल देख की वाइफ का रोल इस फिल्म में असल जिंदगी में रनवीर सिंग की पतनी यानि की देपिका पादुगोर ने निभाया है जो कि रोमी भातिया की भूमी का निभा रही है I hope 83 का ट्रेलर रिव्यू आपको पसंद आया होगा साथे हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं कि आपको 83 का ट्रेलर कैसा लगा क्या आप इस फिल्म को थीटर्स में देखने वाले है या नहीं और आप इस फिल्म की रिलीस के लिए कितने एक्साइटेट है हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं बाबाई, साइनिंग ओफ फॉर दिडे, स्टे टून, स्टे हैपी